बीकानेर से आ रही है, जहाँ पर रेजिडेंट डॉक्टर के साथ मारपीट का मामले में कार्रवाई न होने से नाराज रेजिडेंट डॉक्टरों ने कार्य का बहिष्कार करते हुए हड़ताल कर दी है। वहीं रेजिडेंट एसोसिएशन के अध्यक्ष विजय पूनिया ने हड़ताल का ऐलान करते हुए आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की है। अध्यक्ष विजय पूनिया के मुताबिक वे कई बार इसके लिए ज्ञापन दे चुके हैं, लेकिन अब तक आरोपियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो पाई है।
बीकानेर में रेजिडेंट स्ट्राइक पर हैं और अब इसका असर कहीं ना कहीं दिख रहा है। हालांकि वैकल्पिक इंतजामातों के लिए आप देख सकते हैं इस वक्त मीटिंग हुई है थोड़ी देर पहले ही। मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर आरपी अग्रवाल हैं, वहीं रेजिडेंट एसोसिएशन से जुड़े लोग भी हैं। सबसे पहले हम प्राचार्य आरपी अग्रवाल से समझते हैं, साहब आखिर ऐसी क्या वजह बनी कि इतना डेडलॉक बन गया? जो आरोपी हैं यदि वाकई हैं तो क्या उन धाराओं में एफआईआर दर्ज नहीं हो रही या गिरफ्तारी नहीं हो रही?
दोनों ही बातें हुई, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने राज्य कार्य में बाधा पहुंचाई है और डॉक्टर्स पे बिना बात के जिस तरह से कुर्सी फेंक फेंकी गई, उसने तो अपने आप को बचा लिया। तो इस तरह से सभी रेजिडेंट्स में, सभी डॉक्टर्स में रोष व्याप्त है। ये ज़रूर है कि एफआईआर में वो धारा नहीं लगी थी और हमने रिक्वेस्ट की तो वो धारा लगा दी गई है, तो उससे अब रेजिडेंट्स में वो रोष तो नहीं है, मगर वो चाहते हैं कि अभी तक इतना डिले क्यों हो रहा है, उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया जा रहा। ताल वो चाहते नहीं है, कभी भी पब्लिक को दुखी नहीं करना चाहते हैं। और ये बात मैं उनसे रिक्वेस्ट भी कर रहा था कि पब्लिक कभी भी सफ़र नहीं करनी चाहिए, उसके बारे में आप सोचें।
यानी मतलब कहीं ना कहीं जो भाषा बोल रहे हैं कॉलेज प्रिंसिपल, आपकी मांग जायज़ नज़र आती है, तो फिर मतलब आपकी जो बातचीत हुई पुलिस अधिकारियों से, वो क्या कह रहे हैं? क्या दूसरे पक्ष से भी कोई एफआईआर दर्ज हुई है?
अभी जो हमारी पुलिस प्रशासन और अस्पताल प्रशासन से वार्तालाप हुई है, उसमें काफ़ी सकारात्मक वार्ता हुई है। पुलिस प्रशासन ने हमें आश्वस्त किया है कि रात आठ बजे तक हम आरोपियों को गिरफ्तार कर लेंगे और जो मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट की धारा जो नहीं जोड़ी गई थी एफआईआर में, वो धारा जोड़ दी जाएगी।
तो क्या आप अभी आप काम शुरू कर रहे हैं क्या?
अभी प्रिंसिपल सर की रिक्वेस्ट पे हम जीबीएम करेंगे और जीबीएम सकारात्मक विचार के साथ करेंगे, जो भी निर्णय होगा सूचित कर दिया जाएगा।
हमारा भी ये रिक्वेस्ट रहेगा कि कम से कम पब्लिक के लिए आप सकारात्मक रहें।
बिल्कुल बिल्कुल, जनहित में हमेशा हम सकारात्मक हैं।
यदि कुछ सकारात्मकता नहीं बनती है तो वैकल्पिक इंतजाम क्या क्या किए जा रहे हैं?
सभी सीनियर डॉक्टर्स को हर जगह ड्यूटी पे लगा दिया गया है, सभी के डे ऑफ कैंसिल कर दिए गए हैं, छुट्टियां सबकी कैंसिल कर दी गई हैं और सबको ड्यूटी पे तैनात कर दिया गया है। क्योंकि ये हम कभी भी नहीं चाहते कि पब्लिक सफ़र करे, जिसका मरीज़ भर्ती होता है उसके साथ फीलिंग्स अलग आती हैं। और ये बात मैंने रेजिडेंट डॉक्टर्स को कही और इन्होंने बड़ा पॉजिटिव रूप उसमें अपनाया है।
चलिए बहुत शुक्रिया। तो अब जीबीएम के बाद फैसला होगा, लेकिन सकारात्मकता कहीं ना कहीं नजर आ रही है। उम्मीद करें धरती के भगवान मान जाएं और काम पर लौटें, क्योंकि ज़रूरी है पब्लिक और मरीज परेशान ना हो। कैमरा पर्सन गुलाम रसूल के साथ Laxman Raghav, first India news, Bikaner.